वेलकम स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम CTET Science 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिसमें हम CTET Science 2021 में जितने भी दिनों में साइंस के क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारे के सारे सॉल्व कर रहे हैं। और उसी में आज हमारी नाइन्थ क्लास है, जिसमें हम देखने वाले हैं थर्टी दिसंबर के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे साइंस के। तो ये हमारी नाइन्थ क्लास है जिसमें हम कंटेंट के 20 क्वेश्चन देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आने वाले 2022 में ये जो 2021 की सीरीज़ जो मैंने शुरू की है ये बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपकी। तो जिन्होंने भी स्टार्टिंग से अगर ये सीरीज़ नहीं देखी है, मतलब जो पेपर शुरू हुए थे वो आपके 20 दिसंबर से शुरू हुए थे और करते करते आज हम 30 दिसंबर पर आ गए हैं। तो स्टार्टिंग से अगर पूरी सीरीज़ देखनी है तो आई बटन में एक लिंक आ रहा होगा, उस लिंक पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो पूरी प्लेलिस्ट की स्टार्टिंग में आप पहुँच जाएंगे। तो आप स्टार्टिंग से भी क्लास वन से जो है सारी क्लासेस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं पहला क्वेश्चन जो 30 दिसंबर 2021 में पूछा गया। A farmer find that legume seed which he had stored for sowing next season have been attacked by insect. Which of the following method will you suggest to separate healthy seed and infected seed? यहाँ पर सीधा सा क्वेश्चन बना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एक किसान ने देखा कि फलियों के बीज जो उसे अगले मौसम में बोए जाने के लिए उसने रखे थे वो क्या हो गया, उनमें कीड़ा लग गया, उनमें इंसेक्ट लग गया है। तो कौन सी विधि का प्रयोग करके संक्रमित बीजों को स्वस्थ बीजों से अलग किया जा सकता है, ये हमको बताना है। देखिए हैंड पिकिंग से ऐसा नहीं होगा। हैंड पिकिंग से क्या होता है, जैसे दालों में से कंकड़ निकालना, वो तो तब होता है यूज़। यहाँ पर हमको कैसे पता चलेगा कि कौन सा बीज खराब है और कौन सा बीज सही है, तो हैंड पिकिंग मेथड यहाँ पर सही नहीं होगा। ठीक है, ऐसे ही चुनना, यहाँ पर छानना, सीविंग जो हो गया यहाँ पर छानना, ये भी गलत हो जाएगा। अब देखिए छानने में क्या होगा, क्योंकि वो तो उनकी जो साइज़ होगा, जो साइज़ होगा सीड्स का वो तो अभी भी सेम ही होगा, तो छानने से कुछ नहीं होगा। तो छानते तो हम आटे को हैं, तो यहाँ पर ये मेथड भी सही नहीं होगा। उसके बाद थ्रेशिंग मेथड भी बिल्कुल सही नहीं होगा। थ्रेशिंग मेथड में क्या होता है, पीट पीट कर, जैसे आपने देखा होगा पुराने ज़माने में क्या होता था, एक पत्थर ले लिया जाता था बड़ा सा और उस पर जो गेहूं और धान होते हैं उनको पीटा जाता था, जिससे क्या होता था वो जो अनाज है वो अलग हो जाता था। तो वो मेथड आपका थ्रेशिंग होता है, ना कि यहाँ पर जो बेस्ट मेथड होगा वो होगा पुटिंग इन वाटर। जैसे आप पानी में डालेंगे तो आप वैसे भी देखेंगे, क्योंकि जो जिसको इंसेक्ट ने खा लिया है वो जो सीड है वो हल्की हो गई होगी और हल्की होने की वजह से वो पानी के ऊपर आ जाएगी और जो सीड्स अच्छी हैं वो पानी के नीचे बैठ जाएंगी। तो यहाँ पर जो बेस्ट मेथड होगा वो होगा putting in water, option number three. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड जो एग्जाम में पूछा गया, which of the following statements is not correct about bacteria. Bacteria जीवाणुओं के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, ये हमको बताना है। जो बच्चे थ्योरी पढ़कर गए गए होंगे उन्होंने इस क्वेश्चन का आंसर बड़ी ही आसानी से कर लिया होगा। जो बच्चे स्टार्टिंग से तैयारी कर रहे हैं CTET Science बारह की आई बटन में फिर से एक प्लेलिस्ट का लिंक आ रहा होगा जिसमें आपको 32 क्लासेस मिलेंगी, तो वो सारी क्लासेस देख लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है थ्योरी क्लासेस। वहाँ से आपका 50 टू 60% काम हो जाएगा। उसके बाद आपको 2011 से 2019 के प्रीवियस ईयर देखने हैं और बाद में 2021 के सारे प्रीवियस ईयर देख कर जाने हैं। इतना आप कर जाएंगे तो आपको 2022 में CTET Science में कोई भी अच्छा स्कोर करने से रोक नहीं पाएगा। तो पूरा ये फॉलो करें। तो कौन सा कथन गलत है ये हमको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शन नंबर थर्ड से ही देखकर आप एकदम पहचान जाते कि यही ऑप्शन यहाँ पर गलत है, क्योंकि हम ये बैक्टीरिया के बारे में नहीं पढ़ते। Bacteria are used in preparation of bread and cakes, जीवाणुओं का प्रयोग डबल रोटी तथा केक बनाने के लिए किया जाता है, ये बात यहाँ पर गलत है। यहाँ पर हम बैक्टीरिया का नहीं, किसका प्रयोग करते हैं, हम ईस्ट का प्रयोग करते हैं, जो कि आपकी फंगाई की कैटेगरी में आती है। तो ईस्ट का प्रयोग किया जाता है ब्रेड और केक में, ना कि बैक्टीरिया का। तो यही यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। ऑप्शन थ्री यहाँ पर सही होगा, बाकी सारे स्टेटमेंट सही हैं। बैक्टीरिया का यूज़ करा जाता है एंटीबायोटिक मेडिसिन वगैरह बनाने में। बैक्टीरिया क्या करता है, ऑर्गेनिक मैटर जो आपका, अ, जैव पदार्थ होते हैं उनको विघटित कर देता है, उनको डिकम्पोज कर देता है, किसमें, बायोगैस प्लांट में, ये बात सही है। बैक्टीरिया जो प्रेजेंट होते हैं हर्बीवोरस में, जो आपके प्लांट्स वगैरह खाते हैं, help in breakdown of cellulose, उनके अंदर जो सेलुलोज है उसके विघटन में मदद करते हैं बैक्टीरिया, ये बात भी सही है। तो ऑप्शन थ्री ही यहाँ पर क्या है आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री जो एग्जाम में पूछा गया, vinegar is used as preservative in many food item because it, परिरक्षक के रूप में सिरके का प्रयोग बहुत ही बहुत से खाद्य पदार्थों में किया जाता है क्योंकि, अब देखिए विनेगर आपको पता है क्या होता है, ये एसिडिक इन नेचर होता है, ये आपका अम्लीय होता है। जब अम्लीय होता है तो इससे रिलेटेड ही ऑप्शन आपको मिल जाता। ये माध्यम को अम्लीय बना देता है जिससे जीवाणु जीवित नहीं रह सकते। Provide acidic environment so that bacteria can not live. तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए लॉजिक तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। विनेगर क्या होता है आपको पता होना चाहिए, हमने पढ़ा भी है थ्योरी में, एसिडिक इन नेचर होता है, ये एसिड होता है, तो इसी से रिलेटेड ऑप्शन आप ढूंढ लेते। Provide acidic environment so that bacteria can not live. बाकी सारे ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएंगे आपके, गलत हो जाएंगे। इसमें केमिकल नहीं होते, केमिकल होंगे तो हम इसको यूज़ ही नहीं करेंगे, ठीक है। बाकी रिड्यूस मॉइस्चर कंटेंट, ये मॉइस्चर कंटेंट को रिड्यूस नहीं करेगा, ये एयर के कॉन्टैक्ट को भी कट नहीं करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर जो आपका एग्जाम में पूछा गया, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, सिर्फ आपकी थिंकिंग पर बेस करके ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। In which of the following situation water can not be use to extinguish The fire. निम्न में से किस परिस्थिति में आग बुझाने के लिए पानी का प्रयोग आप नहीं करेंगे? सीधी सी बात है, पानी का प्रयोग आप कब नहीं करेंगे? जब शॉर्ट सर्किट हुआ होगा। आपको पता ही है पानी से तो और करंट क्या होता है, लगने लगता है, तो यहाँ पर भी हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे। डी ऑप्शन नहीं आएगा, मतलब डी जगह पर हम पानी का प्रयोग नहीं करेंगे। और यही पूछ रहा है कि कहाँ कहाँ हम पानी का प्रयोग नहीं करेंगे, यहाँ पर नहीं करेंगे। और बर्निंग ऑफ डीजल, आपने देखा होगा डीजल पेट्रोल जब जलते हैं उनमें अगर आप पानी डाल दें तो वो और आग पकड़ते हैं, क्योंकि because of the presence of oxygen, तो वो और भी ज़्यादा आग वहाँ पर क्या कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं। तो हम डीजल और इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज जब यूज़ कर रहे हैं तो इन केस में हम पानी का प्रयोग नहीं करेंगे। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही हो जाएगा, बी एंड डी। बाकी बर्निंग ऑफ वुड, जब आप लकड़ी को जलाते हैं या पेपर को जलाते हैं तो उनको पानी से बुझा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव जो एग्जाम में पूछा गया। Properties of four fuels are given below, which of the following is best option as a fuel for domestic purpose. चार ईंधन हमको नीचे दिए हैं, उनके गुणधर्म जो हैं वो नीचे दिए गए हैं। घरेलू उपयोग के लिए कौन सा उपयुक्त होगा ये हमको बताना है। ये क्वेश्चन रिपीट करा गया 2019 से और 2021 में भी पीछे पूछ के फिर ये दोबारा से रिपीट करा गया। देखिए घरेलू में हम क्या यूज़ करते हैं, एलपीजी का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर ये बात कर रहा है किसकी, एलपीजी की, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। लिक्विफाइड का मतलब ये किस स्टेट में होती है, ये आपकी लिक्विड स्टेट में होती है। बाकी जब आपकी निकलती है तो वो गैस कंप्रेस, कंप्रेस करी जाती है, लिक्विड के फॉर्म में ही होती है आपकी जो एलपीजी होती है। तो इसकी स्टेट क्या होगी, लिक्विड होगी। तो या तो बी सही है या फिर आपका डी सही है। अब हम देखेंगे इग्निशन टेम्परेचर कैसा होना चाहिए। देखिए इग्निशन टेम्परेचर यहाँ पर <clears throat> सीधी सी बात है वो मॉडरेट ही होगा, लो तो होगा नहीं, और वो हमें बी और डी दोनों ऑप्शन में दिख रहा है। तो अब हमें पहचानना होगा इनकी कैलोरीफिक वैल्यू से, वो अब अभी मैं बताऊंगी कैसे पहचानेंगे। सबसे पहले इग्निशन टेम्परेचर समझ लेते हैं, जिसे हम बोलते हैं ज्वलन ताप। जैसे पेपर एकदम जल जाता है तो उसका इग्निशन टेम्परेचर बहुत हाई होता है, वही आपका क्या कहलाता है, ज्वलन ताप कहलाता है। अब जो एलपीजी होगी ना, उसका जो ज्वलन ताप है वो बहुत हाई नहीं होना चाहिए। अगर वो बहुत हाई हुआ तो जैसे ही आप गैस चलाएंगे तो वो सब में आग पकड़ लेगा। तो उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो मॉडरेट होना चाहिए ताकि कुछ सेकंड्स का टाइम मिल जाए, और ऐसी बहुत लो भी नहीं होना चाहिए, पता चला आप गैस चला रहे हो, आप लाइटर करे जा रहे हैं लेकिन गैस जल ही नहीं रही है। तो जो उसका इग्निशन टेम्परेचर है वो कैसा होना चाहिए, मॉडरेट होना चाहिए एलपीजी का। स्टेट उसकी लिक्विड है, और कैलोरीफिक वैल्यू आपको पता होगा सबसे ज़्यादा हाई जो होती है, जब हम थ्योरी में पढ़ते हैं तो वो हाइड्रोजन की होती है, और एलपीजी की कैलोरीफिक वैल्यू भी काफ़ी हाई होती है। तो यहाँ पर ट्वेंटी और फोर्टी फाइव में हम कैलोरीफिक वैल्यू क्या लेंगे, क्योंकि काफ़ी हाई कैलोरीफिक वैल्यू होती है एलपीजी की, तो यहाँ पर हम लेंगे फोर्टी फाइव। इट मीन्स जो वो कौन सा फ्यूल है एलपीजी, यहाँ पर बी की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। बहुत ही लॉजिक तरीके से ये क्वेश्चन पूछा गया और अब मैंने आपको अच्छे से समझा दिया, आगे कभी पूछा जाए तो कोई गलती इसमें नहीं होनी चाहिए।
Which of the following statement is not correct, कौन सा कथन सही नहीं है ये हमको बताना है। ये भी 2019 से ही उठा के क्वेश्चन पूछ लिया गया। सॉइल इरोजन कॉज डिसर्टिफिकेशन, बिल्कुल मृदा अपरदन के कारण ही मरुस्थलीकरण होता है। अगर मृदा जो है, सॉइल जो है अगर हट जाएगी तो सीधी सी बात है ज़मीन जो है वो आपकी बंजर बन जाएगी, तो मरुस्थलीकरण हो सकता है अगर आपकी मिट्टी जो है, जो उपजाऊ मिट्टी है अगर वो हट गई है तो ये बात तो सही है। और क्वेश्चन में पूछ रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। Deforestation lower the ground water level, बिल्कुल ये जो वनोन्मूलन होता है, वनों को आप काटते हैं उससे क्या होता है, भूमि जल का जो स्तर है वो गिर जाता है, क्योंकि जड़ें जो होती हैं वो रोक कर रखती हैं पानी को, तो जो ग्राउंड लेवल है वो आपका गिर जाता है, ये बात भी सही है। ओवर ग्रेजिंग कॉज डिफॉरेस्टेशन, बिल्कुल मवेशियों की अत्यधिक चराई के कारण वनोन्मूलन, वनोन्मूलन होता है, मतलब वनों, वनों डिफॉरेस्टेशन होता है, मतलब ब-, जो है खाली जगह हो जाती है, बंजर हो जाता है एक तरह से, सीधी सी बात है। भेड़ बकरी ये बहुत ज़्यादा चरने लगेंगे तो इसी की वजह से डिफॉरेस्टेशन भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, sorry, loss of biodiversity cause deforestation, इसका कोई संबंध नहीं है, जैव विविधता की क्षति के कारण वनोन्मूलन होता है, नहीं, बायोडाइवर्सिटी के लॉस से आपका डिफॉरेस्टेशन नहीं होगा। तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल था, ये तो आप तुरंत देखकर पह-, पहचान जाएंगे कि लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी का कोई मतलब नहीं है, जैव विविधता से इसका कोई कनेक्शन नहीं है। जैव विविधता क्या है, जितने भी हम सब क्या है, हम सब एक पूरी जैव विविधता ही है कि मतलब अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म जो है पृथ्वी पर पाए जाते हैं, वो जैव विविधता है। तो उसकी वजह से डिफॉरेस्टेशन होगा, पेड़ कम हो जाएंगे, नहीं, ये बात यहाँ पर गलत है, तो ऑप्शन फोर ही यहाँ पर गलत हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन जो आपका एग्जाम में पूछा गया, which of the following statement is और आर ट्रू, कौन से कथन यहाँ पर सही हैं ये हमको बताने हैं। थ्योरी में ये चैप्टर हम पढ़ते हैं, एनसीईआरटी में हमें देखने को मिलता है ये। Endangered species are in danger of, are in danger of extinction, बिल्कुल ये जो देखिए एंडेंजर्ड स्पीसीज होती हैं, ये समझ लीजिए कौन सी स्पीसीज होती हैं जो खतरे में हैं, जो विलुप्त होने की कगार पे हैं, जो हो सकता है आने वाले समय में आपको देखने को ना मिले, तो वो सारी स्पीसीज आपकी एंडेंजर्ड स्पीसीज होती हैं, संकट, संकटापन्न प्रजातियां वो होती हैं के विलुप्त होने का खतरा होता है, बिल्कुल ये तभी तो इनको हम एंडेंजर्ड स्पीसीज बोलते हैं क्योंकि इनके विलुप्त होने का खतरा होता है। तो ए तो हमारा सही है, और जब ए सही है तो ये ऑप्शन तो हो गया हमारा क्या, बाहर। All endemic species become endangered, सभी विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज जो होती हैं वो संकटापन्न हो जाती हैं, ये बात यहाँ पर गलत है। देखिए सारी एंडेम, अब, अब यहाँ पर समझेंगे एंडेमिक स्पीसीज क्या होती हैं। एंडेंजर्ड तो समझ में आ गया, जो खतरे में है, जो विलुप्त हो सकती हैं। और एंडेमिक स्पीसीज कौन सी होती हैं? एंडेमिक स्पीसीज वो स्पीसीज होती हैं जो पर्टिकुलर किसी क्षेत्र में ही पाई जाती हैं, वो आपकी एंडेमिक स्पीसीज होती हैं। जैसे आपके असम का का-, काजीरंगा होता है, है ना, एक सींग वाला गेंडा वहाँ पर ही पाया जाता है। तो वो आपकी एंडेमिक स्पीसीज है जो पर्टिकुलर किसी एरिया में ही पाई जाती है। तो सारी एंडेमिक स्पीसीज ये थोड़ी है कि वो ख़त्म ही हो जाएंगी, तो ये बात यहाँ पर गलत है, क्योंकि ये बोला है सभी, सभी ऑल, ऑल एंडेमिक स्पीसीज, ये बात यहाँ पर गलत है। और जब बी ऑप्शन गलत है तो ये वाला ऑप्शन भी बाहर, ये तो पहले ही बाहर हो गया और ये भी बाहर हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर फोर, ए सी और डी, ये जो है कथन यहाँ पर सही है। देखिए इस तरह से आप पहुंचेंगे अपने आंसर पर, आपको सी और डी ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, आप ए और बी से ही अपने आंसर पर पहुंच गए। बाकी हम ऑप्शन देख लेते हैं। एंडेमिक स्पीसीज में come under the threat of extinction on introduction of new species in that region. अच्छा, ये कह रहा है कि जैसे, अ, उनके क्षेत्र में नई स्पीसीज़ के लाने पर जो विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज़ हैं वो विलुप्त हो जाती हैं। जैसे सपोज़ मैं पर्टिकुलर इसी एरिया में रहती हूँ और मैं कहीं नहीं रहती, लेकिन मेरे एरिया में अगर कोई और स्पीसीज़ आ जाएगी तो मेरे विलुप्त होने का खतरा जो है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि हो सकता है वो मुझे खा ले या मतलब मैं सर्वाइव ना कर पाऊँ उसकी वजह से, तो ये बिल्कुल हो सकता है। तो ये बात यहाँ पर सही है। बाकी डी ऑप्शन में क्या कह रहा है, hot spot have numerous endemic species, बिल्कुल जो हॉटस्पॉट होती है उसमें कई विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज होती हैं, ये बात भी सही है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eight, which of the following set is unicellular. निम्न में से कौन सा सेट जो है वो आपका एक कोशिकीय है, सिंगल सेल है, जैसे आपका अमीबा होता है, पैरामीशियम होता है, है ना, बैक्टीरिया होता है, ये सारे के सारे आपके यूनिसेलुलर हैं, एक कोशिकीय हैं। और जो एक कोशिकीय होते हैं मोस्टली आपके क्या होते हैं, वो प्रोकैरियोटिक होते हैं, क्योंकि उनमें वेल डिफाइंड जो है वो न्यूक्लियस नहीं होता। अमीबा नहीं आएगा इसमें, अमीबा में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है तो वो आपका यूकैरियोटिक होता है, वो एक अलग चीज़ है फिलहाल। तो यहाँ पर कौन सा यूनिसेलुलर है, एक कोशिकीय है, ये हमको बताना है, आपको पता होना चाहिए। स-, अंडा जो होता है, जो एग होता है वो आपका यूनिसेलुलर होता है, और सबसे बड़ा यूनिसेलुलर जो होता है वो आपका एग ही होता है, ठीक है। तो एग आ जाएगा यूनिसेलुलर में। आपका स्पर्म जो है वो भी यूनिसेलुलर में आ जाएगा। मेल का गैमेट क्या होता है, स्पर्म, और फीमेल का क्या होता है, ओवम, है ना। तो मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन से क्या बनता है, आपका जाइगोट होता है। याद रखिए, ये चीज़ भी अच्छे से समझ लीजिए। मेल के अगर हम स्पर्म की बात करें और फीमेल के ओवम की बात करें तो जब ये दोनों क्या है, सिंगल, ये भी सिंगल सेल गैमेट्स होते हैं, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट। जब इनका फर्टिलाइजेशन होता है तो बनता क्या है, जाइगोट बनता है। और याद रखिए ये जो जाइगोट बनता है ना, ये भी आपका यूनिसेलुलर ही होता है। ये क्वेश्चन ही गलत दिया है यहाँ पर, दो ऑप्शन यहाँ पर सही होंगे, पहला भी और दूसरा भी। याद रखेंगे जाइगोट जो बनता है मेल और फीमेल के स्पर्म, मेल और फीमेल गैमेट की फ्यूजन से, फर्टिलाइजेशन से जाइगोट जो बनता है वो भी यूनिसेलुलर ही होता है। बाद में ये जो जाइगोट होता है फीमेल की जो फिलोपाइन ट्यूब्स होती हैं उनके माध्यम से जब ये गुजरता है तो ये आपका मल्टी सेलुलर बन जाता है, ये आपका कन्वर्ट होने लगता है किसमें, एम्ब्रियो में, भ्रूण में बन जाता, कन्वर्ट हो जाता है और ये फीमेल के यूट्रस में जाकर वहाँ पर जो है चला जाता है और फिर बेबी जो है आगे बढ़ने लगता है। तो इस तरह का कुछ प्रोसेस होता है। तो एम्ब्रियो जो होता है ये आपका मल्टी सेलुलर होता है, लेकिन जो जायगॉट होता है ये आपका यूनिसेलुलर होता है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर वन भी होगा और ऑप्शन नंबर सेकंड भी होगा, लेकिन सीटेट वालों ने यहाँ पर जो आंसर माना वो ऑप्शन नंबर वन माना, एग और स्पर्म। स्पर्म तो पक्का यूनिसेलुलर है, लेकिन जायगॉट भी यूनिसेलुलर ही होता है। अब इन्होंने वन माना है, ऑब्जेक्शन बच्चे कर नहीं पाए क्योंकि इतने सारे सेट्स थे, इतने सारे क्वेश्चन थे, क्वेश्चन तब बच्चों को पता नहीं चल पाए, टीचर्स को नहीं पता चल पाए, तो ऑब्जेक्शन बहुत ही कम हुए। इस क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन हो सकता था, तो फर्स्ट और सेकंड दोनों ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएँगे आपके। बाकी जो सीटेट ने माना है वो फर्स्ट ऑप्शन माना है, एग और sperm. Next question, question number 19, in human being, sorry 9, question number 9, in human being A is an exocrine as well as endocrine gland. हम पढ़ते हैं मानव में एक ऐसी ग्रंथि होती है, एक ऐसा ग्लैंड होता है जो एंडोक्राइन भी होता है और जो एक्सोक्राइन भी होता है, और वो कौन सा ग्लैंड होता है, वो आपका पेनक्रियाज होता है, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, अग्नाशय बोलते हैं। हमारे स्टमक, हमारे पेट के नीचे होता है पेनक्रियाज स्टमक। जो लोग इंसुलिन का इंजेक्शन लगाते हैं वो आप देखेंगे कि वो पेट के थोड़ा नीचे लगाते हैं। क्यों? क्योंकि वो इंसुलिन का इंजेक्शन कहाँ लगाते हैं, वो अपनी अग्नाशय, वो अपनी पेनक्रियाज में लगाते हैं। और याद रखेंगे ये जो पेनक्रियाज है, ये जो अग्नाशय है, ये एंडोक्राइन एवं एक्सोक्राइन दोनों ग्लैंड जो है की तरह कार्य करता है और ये प्रोड्यूस करता है बी हार्मोन। ये जो पेनक्रियाज है इसके अंदर कौन सा हार्मोन जो है वो रिलीज होता है, वो आपका हार्मोन होता है इंसुलिन। ठीक है, deficiency of which cause C disease, और इंसुलिन की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज हो जाती है, वो आपकी डायबिटीज़ होती है। तो यहाँ पर हमें ए बी सी को ही बताना था, तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पर आपका सही हो गया, पेनक्रियाज, इंसुलिन और आपका diabetes. Next question, question number 10, जो आपका एग्जाम में पूछा गया, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था। Which of the following place is likely to have least atmospheric pressure, निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर सबसे कम वायुमंडलीय दबाव होने की संभावना है, ये हमको बताना है। देखिए जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो कम होता चला जाता है। अब ये बात आप कभी नहीं भूलेंगे, कैसे, देखिए जैसे ऊपर से बहुत सारी हवाएँ चल रही हैं, बहुत सारी लेयर्स बनी हुई हैं, ठीक है, अलग-अलग लेयर होती हैं, अ, अ, एटमॉस्फेयर में।
तो ये लेयर क्या करती हैं, ये लेयर क्या करती हैं, नीचे बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाती हैं, ठीक है, नीचे बहुत ज़्यादा क्या करती हैं, प्रेशर लगाती हैं। लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर चले जाएंगे तो ये लेयर जो है वो कम होती चली जाती हैं, जिसकी वजह से प्रेशर भी क्या होने लगता है, वो कम होने लगता है। तो मनाली जो है वो हिल स्टेशन है, इसका मतलब किसकी बात हो रही है, पहाड़ों की बात हो रही है, ऊंचाई की बात हो रही है। तो सीधी सी बात है जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो कहाँ कम होगा, वो मनाली में कम होगा, क्योंकि हमको पता होना चाहिए जितना हम, जितना हम नीचे रहेंगे उतनी ज़्यादा गैसेस जो हैं वो उतने ही प्रेशर लगाती हैं। लेकिन जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं हवा जो है वो कम होती जाती है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो घटता चला जाता है। तो मनाली पर ही आपका क्या होगा, लीस्ट एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो आपका एग्जाम में पूछा गया। Read the following statement and choose the correct option. कथनों को हमें पढ़ना है और हमें सही विकल्प पर पहुंचना है। यहाँ पर जो असर्शन दी है, अभिकथन दिया है, वो क्या दिया है, tightening of membranes of a tabla produce a sound of higher pitch. तबले की जो झिल्ली होती है उसको कसने से ऊंचे स्वर की आवाज़ आती है। बिल्कुल, तभी तो तबले को क्या करा जाता है, उसको आपने देखा होगा ये जो तबला होता है तो उसको कसते हैं वो लोग, कसते इसलिए ही हैं ताकि जो उसकी आवाज़ है, उसका जो सुर है वो बहुत ऊंचा आए। तो पिच वहाँ पर क्या हो जाती है, हाई हो जाती है जब हम तबले को क्या करते हैं, उसके मेम्ब्रेन को, उसकी जो झिल्ली है उसको टाइट करते हैं। इसके पीछे जो कारण है देखते हैं क्या वो सही है। Tightening of membranes change the frequency of vibration motion of tabla. बिल्कुल, झिल्ली को कसने से तबले की जो कंपन गति है उसकी जो आवृत्ति है वो बदल जाती है। बिल्कुल फ्रिक्वेंसी पर डायरेक्ट डिपेंड करती है पिच। फ्रिक्वेंसी बढ़ गई तभी तो क्या हुआ, वहाँ पर पिच जो है वो भी बढ़ गई। तो दोनों ही यहाँ पर सही है और बिल्कुल इसका जो कारण दिया है वो अभिकथन से रिलेट कर रहा है। ए और बी दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्यान भी कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर वन ही यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। देखिए इन क्वेश्चंस को देखने से आपको ये पता चलेगा कि क्वेश्चन सब थ्योरी से ही आए थे, लेकिन क्वेश्चन जब जिन्होंने थ्योरी डिटेल में समझी होगी, एक एक थ्योरी जो मैंने कराई है बत्तीस क्लास की, उनको अच्छे से समझा होगा और नोट्स बनाए होंगे, तो वो सारे बच्चे क्वेश्चन जो है बहुत आसानी से करके आएंगे, करके आए होंगे। और जो ऊपर ऊपर से पढ़ेंगे उनको दिक्कत होगी। तो मैं फिर से बोल रही हूँ कि जो बत्तीस क्लास है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा और किसी को नहीं मिल रही है तो कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकता है। तो बत्तीस क्लास ज़रूर देखनी है, सेल्फ से नोट बनाएं, उनको डिटेल में समझें और फिर ये क्वेश्चंस करें। हो ही नहीं सकता कि आपसे क्वेश्चंस ना हो। बच्चों ने बोला पेपर टफ आया, पेपर टफ नहीं आया, पेपर कॉन्सेप्चुअल आया, चीज़ों को गहन शक्ति से पूछा गया। आप देखिए यहाँ पर साउंड से ही रिलेट करके क्वेश्चन पूछा गया कि पिच हाई है, सीधी सी बात है, फ्रिक्वेंसी की वजह से ही ऐसा हो रहा है, क्योंकि फ्रिक्वेंसी हाई होती है तो पिच भी हाई होती है, ये मैंने आपको पढ़ाया है। फ्रिक्वेंसी डायरेक्ट डिपेंड करती है आपकी पिच पर, पिच को हिंदी में हम तारत्व बोलते हैं। तो ये यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन जो है वो बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। एक और रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगती है, दिल से अच्छी लगती है तो प्लीज़ उसको लाइक ज़रूर कर दिया करें। लाइक से कुछ नहीं होता, बस एक मोटिवेशन मिल जाता है। और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल से भी जुड़ जाएं। टू अनचार्ज ऑब्जेक्ट पी और Q are rubbed against each other, which of the following statement is true. P और क्यू दो अनावेशित वस्तुओं को एक दूसरे के साथ रगड़ा जाता है, तो कौन सा कथन सही है ये हमको बताना है। बचपन में ये चीज़ें हम बहुत करते थे, बैलून को सिर से रगड़ते थे और फिर उसको अगर दूसरे बैलून के पास लेकर जाते थे तो वो बैलून एक दूसरे से दूर जाते थे। सेम ऐसे ही करते थे हम, स्केल को सिर से रगड़ा करते थे और पेपर जो काट के हम नीचे रख लेते थे और जैसे ही स्केल को उसके पास लेकर जाते थे तो जो पेपर है ना वो स्केल से चिपकने लगते थे। तो वो वही कॉन्सेप्ट से यहाँ पर क्वेश्चन बना है। दो ऑब्जेक्ट हैं पी और क्यू, वो अनचार्ज हैं। अभी क्या है, वो अनचार्ज हैं, लेकिन जैसे ही उनको रगड़ा गया तो वो क्या हो जाते हैं, वो चार्ज हो जाते हैं। याद रखेंगे वो क्या हो जाते हैं, चार्ज हो जाते हैं और दोनों पर ही क्या हो जाता है, इक्वल और अपोजिट चार्ज आ जाता है, जिससे आपको देखने को मिलेगा। सपोज ये आपका हेड है, ये एक बैलून है और ये एक बैलून है, तो जब आपने बैलून को अपने हेड से रगड़ा तो क्या हुआ होगा, हेड पर हो गए होंगे पॉजिटिव चार्ज इकट्ठे और ऐसे ही आपके बैलून पर हो गए होंगे निगेटिव चार्ज इकट्ठे। ठीक है, अब यहाँ पर निगेटिव ज़्यादा हो गए और यहाँ पर पॉजिटिव ज़्यादा हो गए, मतलब लेकिन होंगे बराबर अमाउंट में। अगर यहाँ पर पाँच पॉजिटिव इकट्ठे हुए हैं तो यहाँ पर पाँच निगेटिव जो हैं आपके जो हैं वो आवेशित हो जाएंगे। फिर क्या होगा, अब आपने इस बैलून से जब इसको रब करा तो ये तो पहले से ही अपनी रेस्ट अवस्था में था, तो यहाँ से क्या होगा कि ये बैलून के जो पॉजिटिव है ना वो इसको क्या करेंगे, या तो अट्रैक्ट करेगा या फिर ये क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा। तो वो चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। और यहाँ पर बेसिकली होता क्या है, वस्तुओं पर इक्वल और अपोजिट चार्ज जो हैं वो आ जाती हैं। ये बात आप अपने दिमाग में अच्छे से याद रखिएगा, हमेशा इक्वल बराबर और अपोजिट चार्ज हमें उन दो ऑब्जेक्ट पर देखने को मिलते हैं जो ऑब्जेक्ट आपस में रब करे जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। Next question, question number thirteen, which of the following material is best suited to make fuse wire. निम्न में से कौन सा पदार्थ फ्यूज़ के तार बनाने के लिए उपयुक्त होगा, ये हमको बताना है। देखिए फ्यूज़ का तार हम क्यों बनाते हैं, जब इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा हो जाए तो फ्यूज़ के वायर जो है वो ब्रेक हो जाए और जो शॉर्ट सर्किट वगैरह होना है वो ना हो, तो फ्यूज़ का वायर जो है उसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो कम होना चाहिए। ठीक है, मेल्टिंग पॉइंट मतलब उसकी जो मेल्ट होने की क्षमता है वो कम पर ही हो जानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है लेकिन वो मेल्ट ही नहीं कर रहा, मतलब उसका मेल्टिंग पॉइंट हाई है, लेकिन उसका मेल्टिंग पॉइंट अगर लो होगा तो जैसे ही हाई टेम्परेचर आएगा वो तुरंत क्या हो जाएगा, फ्यूज़ जो है वो ब्रेक हो जाएगा। तो यही तो, इसीलिए तो फ्यूज़ लगाया जाता है, जाकि अगर इलेक्ट्रिसिटी की वजह से बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट की इलेक्ट्रिसिटी आ गई है तो क्या हो जाए, वो एकदम से ब्रेक हो जाए। तो मतलब मेल्टिंग पॉइंट उसका हाई नहीं होना चाहिए, हाई होगा तो, तो वो ब्रेक ही नहीं होगा, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर ब्रेक होगा, तो हाई नहीं होना है। उसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा होना चाहिए फ्यूज़ वायर का, आपका लो होना चाहिए। तो आपका वो मटेरियल या तो जेड है या डब्लू है, तो या तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है या ऑप्शन नंबर फोर है। मेल्टिंग पॉइंट लो होना चाहिए और उसकी जो रेजिस्टिविटी है, जो उसकी रोकने की क्षमता है, वो हाई होनी चाहिए। अब देखिए करंट आ रहा है, ठीक है, फ्यूज़ वायर यहाँ पर लगा है, तो फ्यूज़ वायर क्या करता है, ब्रेक तो होता है, साथ में क्या करता है, करंट को भी तो रोक देता है। और रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधक का मतलब क्या होता है, करंट को रोकना। जैसे ये करंट जा रहा है, मैंने हाथ लगा दिया सपोज एग्जाम्पल के लिए, तो मैंने रोक दिया उसको, तो सीधी सी बात है फ्यूज़ वायर भी यही काम करता है। तो रेजिस्टिविटी वहाँ पर क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए, रोकने की क्षमता करंट को हाई होनी चाहिए। तो वो मटेरियल क्या है, वो मटेरियल आपका जेड है। इट मीन्स जो आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, जेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। यहाँ पर ये सिंपल क्वेश्चन पूछा गया आपका मिरर से लेकर। Sameer goes to an exhibition, Sameer जो है एक मेले में जाता है। He enters a mirror house, वो जो है मिरर हाउस में एंटर करता है और उसने वहाँ पर वैरायटी ऑफ मिरर देखे, बहुत सारे जो, अ, मिरर हैं वो उसने वहाँ पर देखे। The following are the characteristics of his image formed by various mirror, जो अलग-अलग तरह के दर्पण वहाँ पर लगे हुए थे तो उनमें उसकी जो इमेज है, उसका जो प्रतिबिंब है वो अलग-अलग बना, क्योंकि बहुत सारे मिरर थे तो हर मिरर में उसका जो प्रतिबिंब है वो अलग-अलग बना। अब जैसे उसने, जैसे सपोज यहाँ पर चार मिरर हैं, है ना, ए बी सी डी, तो चारों मिरर में उसने अपनी क्या करी, अपनी इमेज को देखा और हर मिरर में उसको कुछ ना कुछ अलग देखने को मिला। यहाँ पर अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स उसको दर्पणों में, मिरर में देखने को मिली। अब हमको बताना है वो चार मिरर कौन से हैं। Which of the following conclusion can be drawn by Sameer about the mirror. Mirror के बारे में आप क्या बता सकते हैं जब आपने उनको, उनकी इमेज को देखा होगा। जैसे मिरर ए है, मिरर ए में जब समीर ने देखा तो जो उसकी इमेज बनी वो कैसी बनी, वो इरेक्ट बनी। मैंने हिंदी में खुद ही बोल रही हूँ क्योंकि हिंदी में क्वेश्चन नहीं है। तो इरेक्ट मतलब उसकी इमेज कैसी बनी, सीधी बनी, मतलब बिल्कुल सीधी बनी और सेम साइज़ की बनी। तो सीधी सी बात है, आप जब सुबह को मिरर में फेस देखते हैं तो वो मिरर कौन सा होता है, वो प्लेन मिरर ही होता है और उसमें जो इमेज बनती है वो आपकी इरेक्ट बनती है। ऐसा थोड़ी होता है कि जब आप खड़े होते हैं तो आप टेढ़े मेढ़े दिखते हैं मिरर में, नहीं, आप इरेक्ट दिखते हैं, बिल्कुल सीधे दिखते हैं और आपकी जो इमेज बनती है वो उसी साइज़ की बनती है। ऐसा थोड़ी होता है कि आप छोटे हो जाते हैं या बड़े दिखने लगते हैं, नहीं, आपकी जो इमेज बनेगी वो सेम साइज़ की ही बनेगी। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर जो मिरर ए है वो कैसा है, वो आपका प्लेन मिरर है। कैसा है, प्लेन मिरर है। अब हम मिरर बी की बात करते हैं। मिरर की बात हो रही है, दो तरह के मिरर होते हैं, एक तो आपका कॉनकेव होता है जिसे हम अपना अवतल बोलते हैं और एक आपका कॉन्वेक्स होता है जिसे हम उत्तल बोलते हैं। ये जो कॉन्वेक्स होता है इसमें आप हमेशा याद रखेंगे, मिरर की बात कर रही हूँ, कॉन्वेक्स मिरर में, उत्तल दर्पण में हमेशा जो इमेज होती है, जो प्रतिबिंब होती है, वो डिमिनिश्ड होती है, मतलब छोटी बनती है। तो सीधी सी बात है, जब इमेज छोटी बन रही है और इरेक्ट बन रही है, इसमें इमेज हमेशा इरेक्ट भी बनती है, सीधी बनती है और छोटी बनती है, तो वो आपका कॉन्वेक्स मिरर होता है। तो बी तो आपका क्या हो जाना है, कॉन्वेक्स मिरर हो जाना है। इन्वर्टेड और डिमिनिश्ड, इमेज जो है डिमिनिश्ड तो है लेकिन इन्वर्टेड है। याद रखेंगे, प्रॉपर्टी हमने पढ़ी भी है कॉनकेव और कॉन्वेक्स की। कॉनकेव मिरर की प्रॉपर्टी क्या होती है, इसमें दोनों तरह की इमेज बनती हैं, इसमें डिमिनिश्ड भी बनती है और इसमें बड़ी भी बनती है। ये आपका मिरर रखा है और ये आप हैं, जब आप पास आते चले जाएँगे तो जो इमेज बनेगी वो आपकी बड़ी होती चली जाएगी। बहुत ज़्यादा पास आ जाएँगे तो इमेज बहुत ही मैग्नीफाइड हो जाती है और सीधी हो जाती है। लेकिन जैसे ही आप दूर जाते हैं कॉनकेव के तो इमेज आपकी छोटी बनने लगती है, डिमिनिश्ड होने लगती है और साथ में इमेज आपकी उल्टी भी हो जाती है। तो कॉनकेव में हमें हर तरह की चीज़ देखने को मिलती है। इमेज पास जाने पर बड़ी भी दिखती है और सीधी भी दिखती है, दूर जाने पर इमेज छोटी भी दिखती है और आपकी उल्टी भी दिखती है। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर उल्टी की बात करता है, इन्वर्टेड, उसको अपनी इमेज जो है उल्टी दिखाई दे रही है और साथ में छोटी दिखाई दे रही है, तो वो आपका कॉनकेव ही मिरर है। और यहाँ पर भी इन्वर्टेड और मैग्नीफाइड दिखाई दे रही है, मतलब पास आने पर भी उसको इमेज उल्टी और बड़ी दिखाई दे रही है, तब भी वो कॉनकेव मिरर ही है। बहुत ज़्यादा पास आने पर, बहुत ज़्यादा पास आने पर इमेज इन्वर्टेड की जगह क्या हो जाती है, इरेक्ट हो जाती है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा पास आने पर होती है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। ए कौन सा मिरर था, प्लेन मिरर। बी कौन सा था, कॉन्वेक्स उत्तल दर्पण, और सी है आपका कॉनकेव अवतल दर्पण, और चौथा भी है अवतल दर्पण। तो याद रखेंगे अवतल दर्पण की प्रॉपर्टी मैंने आपको अच्छे से बता दी है। दूर जाने पर इमेज छोटी और आपकी उल्टी होती है, पास आने पर इमेज जो है वो बड़ी होने लगती है और बहुत ज़्यादा पास आने पर इमेज जो है वो सीधी भी हो जाती है। जबकि हम कॉन्वेक्स मिरर की बात करें तो इसमें बिल्कुल सिंपल सी प्रॉपर्टी याद रखनी है, इमेज हमेशा इरेक्ट होती है, हमेशा इरेक्ट ही होगी और हमेशा छोटी होगी, डिमिनिश्ड होगी। दो पॉइंट याद रखने हैं कॉन्वेक्स मिरर के बारे में, इमेज हमेशा इरेक्ट होती है और इमेज हमेशा डिमिनिश्ड होती है। तो ये पूरा पॉइंट भी मैंने आपको अच्छे से समझा दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 जो आपका एग्जाम में पूछा गया, it is observe that when current is pass through a electric bulb, जब करंट पास करता है आपका इलेक्ट्रिक बल्ब से, इट्स फिलामेंट गेट हीटेड, ये जो इसका फिलामेंट है ये हीटअप कर जाता है, but the wire carrying current does not, ये जो वायर होता है ये थोड़ी हीट करता है लेकिन जो फिलामेंट होता है वो हीट कर जाता है। ऐसा क्यों होता है? देखिए ये क्या करता है, यहाँ पर जो रेजिस्टिविटी होती है, रेजिस्टेंस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, मतलब करंट को ये क्या करता है, रोक लेता है, रो धीरे धीरे होता है, यहाँ पर करंट धीरे धीरे जाता है। करंट धीरे धीरे जाने की वजह से टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से फिलामेंट जो होता है क्या हो जाता है, वो आपका हीटअप हो जाता है बहुत ज़्यादा और वो जलने लगता है। लेकिन यहाँ पर ये जो नॉर्मल वायर है इसमें रेजिस्टिविटी, जो रेजिस्टेंस रोकने की क्षमता होती है करंट को, वो कम होती है। तो सीधी सी बात है करंट आसानी से फ्लो कर जाता है और वो ज़्यादा हीटअप नहीं होता। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, the wire has less resistance than the filament. ये जो वायर होता है, जो तार होता है, उसकी जो प्रतिरोधकता है वो तंतु से कम है। तंतु जो है, फिलामेंट जो है वो गर्म हो रहा है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर रेजिस्टेंस ज़्यादा है, वो करंट को ज़्यादा रोक पा रहा है, तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से वो गर्म होता जा रहा है। लेकिन जो विद्युत की धारा जो तार से निकल कर जा रही है वहाँ पर रेजिस्टेंस कम है, जिसकी वजह से वो जो है हीटअप नहीं करेगा। तो यही बात यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो तार का प्रतिरोधकता है वो तंतु से कम है। ये जो फिलामेंट है इससे जो है उसकी रेजिस्टिविटी जो है, रेजिस्टेंस जो है वो तार का जो है वो कम है। तो ऑप्शन सेकेंड यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो आपका एग्जाम में पूछा गया है। स्पीड ऑफ फोर ऑब्जेक्ट हमें दे रखी है, चार पिंडों की चाल हमें दे रखी है और हमें इनका सही ऑर्डर जो है, जो सही क्रम है वो निरूपित करना है। ए की स्पीड कितनी है, 800 मीटर पर सेकंड, मतलब 800 मीटर चल पाता है एक सेकंड में। बी की स्पीड कितनी है, वो है 8 किलोमीटर पर सेकंड, मतलब ये एक सेकंड में 8 किलोमीटर चल पाता है। तो यहाँ पर हमें इतना देखने से ये तो पता चल गया कि बी की स्पीड ज़्यादा है ए से, क्योंकि ये एक सेकंड में खाली 800 मीटर ही चल पाता है और ये एक सेकंड में बहुत दूरी कवर कर रहा है 8 किलोमीटर की। इसका मतलब बी जो है वो काफ़ी तेज़ स्पीड से जा रहा है ए के कंपैरिजन में। तो अब हमें ये तो यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो गया कि जो बी है वो आपका बड़ा है किससे, ए से। ए की स्पीड जो है वो कम है। अब हम सी की कंपैरिजन करें बी से, तो देखिए एट किलोमीटर पर सेकंड और यहाँ पर एट किलोमीटर पर मिनट, मतलब एक मिनट में मैं आठ किलोमीटर कवर कर रही हूँ और सेम दूरी मैं एक सेकंड में कवर कर रही हूँ। तो सीधी सी बात है फिर से जो है वो बी जो है वो बड़ा है सी से। यहाँ पर बी जो है वो फिर से बड़ा हो जाएगा सी से, क्योंकि बी जो है वो एक सेकंड में ही आठ किलोमीटर जा पा रहा है और इसको सेम आठ किलोमीटर जाने में एक मिनट लग रहा है, तो ज़्यादा टाइम लग रहा है ना, मतलब स्पीड जो है वो उसकी धीरे होगी। तो फिर से हमें यहाँ से ये पता चल गया ए बी सी में से बी जो है वो सबसे बड़ा है, बी जो है वो सबसे बड़ा है। अब ज़रा हम ए और सी का भी कंपैरिजन देख लेते हैं कि ए और सी में क्या है, क्योंकि हमें अरेंज करना है उन ऑर्डर में। ये देखिए यहाँ पर हम ये देखते हैं कि एक सेकंड में ये 800 मीटर जाता है और ये एक मिनट में 8 किलोमीटर जाता है। तो इसको भी करके देखते हैं कि एक मिनट में ये जो ए है वो कितना चला जाएगा।
एक सेकंड में 800 मीटर जाता है तो 60 सेकंड, क्योंकि 60 सेकंड ही एक मिनट होते हैं, 60 सेकंड में कितना जाएगा ये, हम इस 800 की इधर भी 60 से करेंगे, इधर भी 60 से, तो 800 की जब हम 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन ज़ीरो आ जाएँगे और आठ एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, तो मतलब ये एक मिनट में अड़तालीस हज़ार मीटर जाता है। ये जो ए है वो एक मिनट में कितना जाएगा, अड़तालीस हज़ार मीटर। और इसको अगर मैं किलोमीटर में कन्वर्ट करना चाहूँ तो ये तीन ज़ीरो में गायब कर दूंगी तो ये मीटर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, किलोमीटर में। तो अब मुझे ये पता चल गया ये जो ए है वो एक मिनट में 48 किलोमीटर कवर कर सकता है। कितना, 48 किलोमीटर कवर कर सकता है, कितने टाइम में, एक मिनट में। और सेम यहाँ पर ये जो सी है वो एक मिनट में केवल 8 किलोमीटर कवर कर सकता है। तो अब मुझे ये भी क्लियर हो गया ये जो ए है इसकी स्पीड सी से ज़्यादा है। तो अब यहाँ पर हम कहेंगे इन तीनों में अगर मैं कंपैरिजन करूँ तो बी की सबसे ज़्यादा है, उसके बाद आपका क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, और सबसे कम किसकी है, सी की है। तो ये सीक्वेंस बैठना चाहिए ए सी ए बी का, और ये सीक्वेंस हमें देखने को मिल रहा है किसमें, ऑप्शन नंबर डी में आपको ये सीक्वेंस जो है वो देखने को मिल जाएगा। देखिए सी, सी जो है वो आपका सबसे कम हो गया, उसके बाद देखिए आपका क्या आ जाएगा, फिर आपका ए आ जाएगा, ये रहा ए, और फिर सबसे लास्ट में आपका क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, बीच में क्या आ गया, डी आ गया। ठीक है, तो इस तरह से जो है ऑप्शन नंबर फोर जो है वो आपका बिल्कुल सही हो गया। बाकी बी का डी से कंपैरिजन करके भी देख सकते हैं, पूरा और पूरा क्लियर हो जाएगा आपको। यहाँ पे हमने तीन का सीक्वेंस तो बना लिया, अब अगर हमें चौथे का सीक्वेंस देखना था कि बी और डी में क्या है तो बी और डी का भी हम चेक कर सकते हैं। ये एक सेकंड में आठ किलोमीटर जाता है, चलो अब हम इसको घंटे में कन्वर्ट कर लेते हैं। एक सेकंड में आठ किलोमीटर जाता है, एक मिनट में मतलब साठ सेकंड में कितना जाएगा, forty four eight zero kilometre. और एक घंटे में कितना जाएगा, फिर से सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर से सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा two eight eight zero zero इतना। मतलब एक घंटे में ये जो बी है वो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ किलोमीटर चलता है, जबकि डी जो है वो सिर्फ आठ हज़ार किलोमीटर चलता है। तो फिर से हमें ये पता चल जाएगा बी जो है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो बहुत सारा डिस्टेंस कवर पा रहा, कर पा रहा है एक घंटे में अट्ठाईस हज़ार आठ सौ, जबकि डी जो है वो एक घंटे में केवल आठ हज़ार किलोमीटर कर पा रहा है। तो बी की स्पीड जो है वो सबसे ही ज़्यादा है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो बिल्कुल यहाँ पर सही होगा। किसी को क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन समझ में नहीं आया है, जब आगे हम प्रैक्टिस करेंगे मैं फिर से इस क्वेश्चन को एक बार और अच्छे से आपको करा दूंगी, बाकी आप रिपीट करके भी इसको एक बार फिर से देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो एग्जाम में पूछा गया, identify the type of blood cell on the basis of the information given below. नीचे दी गई जानकारी के आधार पर विभिन्न प्रवा-, प्रकार की रक्त कोशिकाओं का वर्गीकरण करें। Contain pigment of iron, iron के पिगमेंट किस में होते हैं, आरबीसी में होते हैं, रेड ब्लड सेल में होते हैं। तो ये तो ए क्या हो जाएगा हमारा, रेड ब्लड सेल हो जाएगा। फिर multiply rapidly when foreign body enter, अच्छा ये वाइट ब्लड सेल की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही बैठेगा। किसी बाहरी तत्व के प्रवेश में इनकी संख्या में वृद्धि होती है। वाइट ब्लड सेल क्या करते हैं, ये हमें बाहर के जीवाणु, बैक्टीरिया वगैरह जो होते हैं उनसे लड़ने में हमारी मदद करते हैं। और जैसी कोई बाहर का इन्फेक्टेड चीज़ हमारी बॉडी के अंदर आती है तो डब्ल्यू बी सी की संख्या जो है वो बढ़ जाती है और ये हमारे अंदर प्रतिरोधक एक तरह से दवाई का काम करते हैं और हमें जो भी बैक्टीरिया वगैरह आते हैं उनसे लड़ने में हमारी मदद करते हैं। तो जब भी कोई बाहरी चीज़ प्रवेश करती है तो इनकी संख्या तीव्र हो जाती है, तीव्र इनमें वृद्धि हो जाती है। तो यहाँ पर बी क्या है, वाइट ब्लड सेल की बात कर रहा है और ये form clot to prevent blood loss, ये प्लेटलेट्स की बात हो रही है। तो form clots to prevent blood loss, blood loss, blood का लॉस होने से बचने के लिए ये क्या करता है, रक्त का थक्का बनाता है। प्लेटलेट्स होती हैं, जैसे अगर आपका खून निकल गया तो वो बहता थोड़ी रहता है, वो रुक जाता है, तो क्लॉटिंग की वजह से रुक जाता है। वो काम कौन कर रही है, प्लेटलेट्स कर रही हैं। प्लेटलेट्स अगर कम हो जाएँगी तो सीधी सी बात है रक्त का जो है वो क्लॉट जो है वो नहीं बनेगा, रक्त का थक्का नहीं बनेगा। और कभी-कभी क्या होता है, लोगों की नाक से भी खून आने लगता है। क्यों? क्योंकि खून जो है वो क्लॉटिंग नहीं कर रहा है, वो बहना शुरू हो जाएगा बहुत ज़्यादा। और जब प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा होने लगेंगी तो आपका जो रक्त है वो जमने लगेगा। तो इस तरह से प्लेटलेट्स का भी बहुत बड़ा रोल होता है। तो ए यहाँ पर क्या था आपका, आरबीसी रेड ब्लड सेल, और ये बी क्या था, डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल, और सी किसकी बात कर रहा था, प्लेटलेट्स की बात कर रहा था। और ये तीनों ही आपके किसके अंदर मिलते हैं, ये तीनों ही हमारे ब्लड के अंदर हमको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 जो आपका एग्जाम में पूछा गया, Sumit take out water in a beaker from a bucket for the experiment. एक बकेट में पानी रखा है, सुमित क्या करता है, ये पानी निकाल कर इस बीकर में कन्वर्ट कर दे, डाल देता है ना। एक बकेट के अंदर पानी रखा था और सुमित ने थोड़ा सा पानी निकाल कर एक्सपेरिमेंट करने के लिए एक बीकर के अंदर डाल दिया। He put the thermometer in the water in beaker, मतलब उसने थर्मामीटर को ये बाल्टी के अंदर भी रखा और ये जो बीकर में उसने पानी यहाँ से उठा के इसमें डाल दिया था उसमें भी रखा। And noted the reading 35 degree Celsius, which of the following conclusion drawn by him are correct. तो कौन से निष्कर्ष इसके द्वारा जो निकाले गए हैं वो सही है, हमको बताना है कि इसने तापमान नोट करा। अब देखिए पानी इसमें था, पानी इसमें आ गया, उससे कोई फ़र्क थोड़ी पड़ेगा। अभी भी पानी का टेम्परेचर तो क्या है, सेम ही रहेगा, कोई उसमें उसको थोड़ी गर्म थोड़ी करा गया या कुछ करा थोड़ी गया है। पानी को क्या करा गया, सिर्फ एक बीकर से उठाकर बाल्टी से उठाकर बीकर में डाल दिया, तो पानी का जो टेम्परेचर है वो यहाँ पर भी सेम ही रहेगा, यहाँ पर भी सेम ही रहेगा, 35 डिग्री ही रहना है। तो पहला ऑप्शन तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, the temperature of water in beaker and bucket bucket are almost same. Beaker का पानी और बाल्टी का पानी का जो तापमान है वो समान रहेगा। सीधी सी बात है ना, मैं पानी को बाल्टी में रखूँ या किसी बीकर में रखूँ ऐसा थोड़ी होगा उससे उसका टेम्परेचर बदल जाएगा, नहीं, पानी का टेम्परेचर तभी भी क्या होगा, सेम ही रहेगा। तो ये तो सही है यहाँ पर। फिर क्या बोल रहा है, the heat in water in beaker and bucket are same. बिल्कुल बीकर के पानी तथा बाल्टी के पानी की जो ऊष्मा की मात्रा है वो भी सेम रहेगी। आपको पता है हीट कब बढ़ती है या हीट का जो ट्रांसफ़र है वो तीन ही मेथड से होता है, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। यहाँ पर ना कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन में से किसी की बात नहीं हो रही है, तो हीट तो यहाँ पर आएगी नहीं, सिर्फ यहाँ पर अवस्था पानी को यहाँ से उठाकर इसमें पलट दिया, तो इसमें हीट का क्या कॉन्सेप्ट आया, हीट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं आया। तो हीट इन द वाटर और बकेट जो है दोनों में सेम ही रहेगी। ए और बी वाली बात जो है वो यहाँ पर बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही होगा। बाकी सी और डी यहाँ पर गलत होंगे कि टेम्परेचर जो वाटर का है वो कम हो जाएगा, then temperature of water in bucket, ये वाली बात गलत है कि बीकर का पानी जो है उसका टेम्परेचर कम हो जाएगा, नहीं टेम्परेचर क्यों कम होगा। सेम ऐसी यहाँ पर इन्होंने बोला कि हीट जो है water in bucket is more than the heat in water in beaker, जो बाल्टी के पानी की ऊष्मा की मात्रा है वो बीकर के पानी की ऊष्मा की मात्रा से अधिक होगी, नहीं, हीट का तो कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पर आया ही नहीं, तो हीट में भी कोई चेंज नहीं आएगा, ना ही टेम्परेचर में कोई चेंज आएगा। तो ऑप्शन ए और बी यहाँ पर सही है, मतलब पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 19, LPG is stored as liquid in cylinder. Cylinder में जो एलपीजी है वो एक द्रव पदार्थ के रूप में होती है, ठीक है, ये हमको पता है। अब हमें यहाँ पर अवस्थाएँ बतानी है, दो सिचुएशन दी हैं। It changes into gas as it come out of cylinder, cylinder से निकलते हुए वह गैस में बदल जाती है। जब देखिए किसी भी चीज़ की अवस्था बदलती है, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, तो वो उसका भौतिक परिवर्तन होता है, वो उसका फिजिकल चेंज ही होता है, केमिकल चेंज नहीं होता। याद रखेंगे फिजिकल चेंज में जैसे पेपर को मैंने कट कर दिया तो वो उसकी मैंने वहाँ पर उसकी सिर्फ उसको कट करा है, उससे ऐसा थोड़ी हुआ कि कोई नई चीज़ बनकर आ गई, कोई रिएक्शन थोड़ी हो गई। जब कोई रिएक्शन होती है, कोई नई चीज़ बनकर आती है, तब वहाँ पर केमिकल चेंज होता है, तब वहाँ पर रासायनिक परिवर्तन होता है। लेकिन जब सिर्फ वस्तु की अवस्था बदल जाती है, उसका कलर चेंज हो जाता है, तो वो सिर्फ उसका भौतिक परिवर्तन होता है। सेम ऐसे यहाँ पर हुआ, एलपीजी जो थी वो लिक्विड से गैस में बन गई, लेकिन है तो अभी एलपीजी, सिर्फ अवस्था में परिवर्तन हुआ है, तो वो उसका भौतिक परिवर्तन होता है, फिजिकल चेंज होता है। फिर दूसरा क्या बोला, it is burn to produce heat. अब देखिए यहाँ पर एलपीजी खत्म होती जा रही है, और ख़त्म कैसी हो रही है, क्योंकि वो कन्वर्ट हो रही है किसमें, हीट में। तो हीट जो है वहाँ पर एक नया सब्सटेंस, नई चीज़ बन रही है। It burns to produce heat, heat वो बर्न जल रही है, जलने के बाद वो क्या उत्पन्न कर रही है, ऊष्मा उत्पन्न कर रही है, इसका मतलब रिएक्शन हो रही है। तो वो जब कोई नया सब्सटेंस बन जाता है तो वो आपका केमिकल चेंज होता है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही हो जाएगा। ए हमारा फिजिकल चेंज है, भौतिक परिवर्तन है, और बी हमारा रासायनिक केमिकल चेंज है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा गया, प्रीवियस ईयर 2019 से ही तक के जो प्रीवियस ईयर उनसे ही रिपीट कर लिया गया है, और एनसीईआरटी में भी ये हम अच्छे से पढ़ते हैं, और आगे भी जब मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन कराऊंगी तो बहुत ही अच्छे से ये चीज़ें आपके माइंड में रटवा दूंगी जैसे पहले रटवाई थी। Samples A B C D are tested for their nature using turmeric और फिनोफ्थलीन। ये इंडिकेटर सूचक की तरह काम करते हैं।
And following observation are recorded, उनका अवलोकन रिकॉर्ड किया जाता है ए बी सी डी के नमूने उनकी प्रकृति के पता लगाने के लिए कि वो एसिड हैं, अम्ल हैं या क्षार हैं, बेस हैं, ठीक है। और किसका यूज़ करा जाता है सूचक के रूप में? टर्मरिक और फिनोफ्थलीन का। आपको पता होना चाहिए जो टर्मरिक होती है, जो हल्दी होती है, वो एसिड में अपना कलर चेंज नहीं करती। टर्मरिक को अगर किसी भी एसिड, विनेगर हो चाहे लेमन जूस हो, किसी भी एसिड के साथ अगर आप रिएक्ट कराएंगे तो टर्मरिक का कलर जो है वो येलो ही होता है, तो वो येलो ही रहेगा। लेकिन जब हल्दी को बेस के साथ रिएक्ट कराते हैं, क्षार के साथ रिएक्ट कराते हैं, जैसे आपने देखा होगा अगर आपकी शर्ट पे हल्दी लग गई और उसको आपने साबुन से रगड़ा, क्योंकि साबुन क्या है, वो बेस होता है, वो क्षार होता है, और बेस क्षार जो होते हैं वो बहुत चिकने होते हैं। याद रखेंगे वो कैसे होते हैं, वो बहुत चिकने होते हैं, तभी तो साबुन क्या होता है, चिकना होता है। आपने देखा होगा जब आप हल्दी के पेस्ट वाले शर्ट को अगर साबुन से रगड़ेंगे तो वो लाल कलर में बदल जाता है। इट मीन्स टर्मरिक जब बेस, जब क्षार के साथ रिएक्ट करती है तो वो आपका लाल कलर में बदल जाता है। तो टर्मरिक बेस को लाल कर देती है और एसिड में कोई परिवर्तन नहीं करती। अब बात करें फिनोफ्थलीन की, तो फिनोफ्थलीन जो है वो बेस के साथ क्या करते हैं, पिंक कलर देते हैं। अगर कोई बेस है और बेस में हमने फिनोफ्थलीन की ड्रॉप डाल दी तो वो वहाँ पर पिंक कलर दे देंगे। इट मीन्स वो बेस के साथ पिंक कलर देते हैं। लेकिन जब मैं एसिड के साथ बात करूँ फिनोफ्थलीन की, अम्ल के साथ बात करूँ, तो वहाँ पर कलरलेस रहते हैं। फिनोफ्थलीन नॉर्मली कलरलेस ही होता है। एसिड के साथ भी अगर उनकी रिएक्शन कराएंगे तो वहाँ पर भी वो कलरलेस ही रहेंगे, कोई कलर चेंज हमको देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर ए क्या बोला, जब ए के अंदर टर्मरिक डाली गई, turn reddish brown on adding turmeric, turmeric के डालने पर ए जो है वो रेडिश ब्राउन हो गया, मतलब लाल हो गया। हल्दी डालने पर लाल भूरा हो जाता है। तो मैंने क्या बताया था, टर्मरिक एसिड के साथ कुछ नहीं करती, बेस को ऐसा कर देती है। इसका मतलब ए क्या है, ए हमारा बेस है, ए हमारा क्षार है। तो ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन बाहर हो जाता है, सीधा सा ऑप्शन निकल कर आता है ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि ऑप्शन नंबर फोर में ही बताया गया है कि जो ए है वो बेस है। हमें सारे ऑप्शन देखने भी नहीं पड़े और ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे हमारा आंसर भी जो है वो आ गया है। बाकी हम देख ले, लेते हैं दूसरा भी, turn pink on adding phenolphthalein, जो फिनोफ्थलीन है उसको ऐड करने पर पिंक हो जाता है, तो वो भी बेस ही होते हैं। क्षारक जो होते हैं फिनोफ्थलीन के साथ पिंक कलर देते हैं। तो ए और बी जो हैं वो दोनों आपके क्षार हैं, येलो ही रहेगा, येलो एसिड के केस में ही रहेगा, रिमेन कलरलेस वो भी एसिड के केस में ही रहेगा। तो सी और डी हमारे एसिड हैं, अम्ल हैं, तो ऑप्शन फोर यहाँ पर सही है। देखिए किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं, क्वेश्चंस इजी ही हैं लेकिन उनको घुमाकर पूछा गया है और अब आपको घुमाकर सॉल्व करना भी आ गया होगा क्योंकि मैंने आपको सिखा दिया कि किस तरह से क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। तो इस तरह से हमने ये कंटेंट के बीस क्वेश्चन देखे तीस दिसंबर के। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें और चैनल से जुड़े रहें।